Hello everyone, this is Anil K Sharma and welcome back to my channel Oracle Tech India. और आज के इस video lecture में यूनिक्स में chmod command के बारे में बताऊंगा। फाइल एट्रीब्यूट, तो इस video lecture में इसके फर्स्ट स्लाइड में हम सबसे पहले थ्योरेटिकली समझेंगे कि फाइल एट्रीब्यूट क्या है। उसके बाद दूसरे स्लाइड में हम समझेंगे कि chmod command का क्या यूज़ है और उसको कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि फाइल एट्रीब्यूट क्या है यूनिक्स में। तो यूनिक्स में फाइल एट्रीब्यूट का मतलब है कि यूनिक्स में किसी भी फाइल्स के ऊपर आप कोई परमिशन देना चाहते हैं, जैसे किसी भी फाइल के ऊपर यूज़र को आप रीड परमिशन देना चाहते हैं, राइट परमिशन देना चाहते हैं, एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहते हैं, या फिर रीड राइट एग्जीक्यूट सारे परमिशन देना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास यूनिक्स में एक कमांड है chmod command, change mode command. तो चेंज मोड कमांड को या chmod command को यूज़ करके हम यूज़र को रीड राइट एग्जीक्यूट परमिशन दे सकते हैं। उसके बाद दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि चेंजिंग फाइल ऑनर, अगर किसी फाइल के ऊपर हम उसके यूज़र को चेंज करना चाहते हैं, उसके ऑनर को चेंज करना चाहते हैं, तो यूनिक्स में हमारे पास यहाँ पे कमांड है C H O W N, इसका मतलब है चेंज ऑनरशिप कमांड। तो चेंज ऑनरशिप कमांड को यूज़ करके हम फाइल के यूज़र को चेंज कर सकते हैं। थर्ड जो है वो है चेंजिंग ग्रुप। तो एक फाइल को यूज़ करने वाला एक ग्रुप हो सकता है और उस ग्रुप में बहुत सारे यूज़र्स ऐड हो सकते हैं, तो उस ग्रुप के ऑनर को हमें चेंज करना है। तो यूनिक्स में हमारे पास एक कमांड है C H G R P, change group command. तो चेंज ग्रुप कमांड को यूज़ करके हम ग्रुप के ऑनर को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद हमारे पास यूज़र्स की तीन कैटेगरीज है यूनिक्स के अंदर। पहले को यूज़र बोलते हैं जो फाइल का ऑनर होता है, दूसरा यूज़र जो होता है वो ग्रुप ग्रुप यूज़र होता है, और तीसरा यूज़र जो होता है वो अदर यूज़र होता है जो ना तो फाइल का ऑनर होता है और ना ही वो ग्रुप से संबंधित होता है।
इसके बाद हमारे पास फाइल की परमिशन है, जैसे जो है एक फाइल के ऊपर यूज़र को आप कौन कौन सा परमिशन दे सकते हो। तो यूनिक्स तीन फाइल परमिशन को प्रोवाइड करता है। एक को रीड परमिशन बोलते हैं, एक को राइट परमिशन बोलते हैं और एक को एग्जीक्यूट परमिशन बोलते हैं। तो अगर यूज़र को मैं आर का मतलब है कि यूज़र को हमने रीड परमिशन दिया है तो वो कैट कमांड का यूज़ करके उस फाइल को रीड कर सकता है। बट अगर हमने राइट और एग्जीक्यूट परमिशन नहीं दिया है तो वो राइट नहीं कर सकता उस फाइल में, उस फाइल को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता है। उसके बाद अगर यूज़र को हमने राइट परमिशन, डब्ल्यू का मतलब राइट परमिशन दिया है और कोई परमिशन नहीं दिया है, तो वो उस फाइल पर केवल राइट कर सकता है, रीड और एग्जीक्यूट नहीं कर सकता है। अगर उस यूज़र को मैंने एग्जीक्यूट परमिशन दिया है, रीड और राइट का परमिशन नहीं दिया है, तो वो उस फाइल को केवल एग्जीक्यूट कर सकता है एज ए प्रोग्राम के तौर पे। और हम एक यूज़र को रीड, राइट और एग्जीक्यूट तीनों परमिशन एक साथ भी दे सकते हैं। और जहाँ पर हाइफन वाला साइन होता है, इसका मतलब होता है एब्सेंस ऑफ परमिशन, कि उस यूज़र को हमने रीड, राइट और एग्जीक्यूट में से कौन सा परमिशन नहीं दिया है, उसके आगे ये हाइफन लिखा हुआ होता है। तो इस तरह से जो है ये जो था एक फाइल एट्रीब्यूट्स के बारे में जो है एक छोटी सी समरी थी, छोटी सी इंफॉर्मेशन थी। तो क्योंकि chmod command, C H O W N command, C H group command, इन कमांड्स को आगे जो है समझने के लिए आपको जो है ये सारी इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए थी। तो अब जो है नेक्स्ट स्लाइड में हम chmod command को थोड़ा सा डिटेल में एग्जांपल के साथ देखेंगे। बाकी C H O W N command और C H G R P मतलब चेंज ग्रुप कमांड को हम, इन दोनों कमांड्स को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एग्जांपल के साथ देखेंगे। अब समझते हैं कि chmod command का क्या यूज़ है और इसको कैसे एग्जीक्यूट करते हैं। तो chmod command का जो यूज़ है, जैसा कि मैंने पिछले स्लाइड में बताया है कि इसमें फाइल के परमिशन को हम चेंज कर सकते हैं। मतलब यूज़र को हमें रीड परमिशन देना है, राइट परमिशन देना है या फिर एग्जीक्यूट परमिशन देना है, तो वो परमिशन जो है हम chmod command को यूज़ करके देते हैं। तो इसमें बेसिकली दो तरह के परमिशन की बात होगी, एक को रिलेटिव परमिशन बोलते हैं और दूसरे को एब्सोल्यूट परमिशन बोलते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि रिलेटिव परमिशन क्या है, उसके बाद मैं बताऊंगा कि एब्सोल्यूट परमिशन क्या है।
तो रिलेटिव परमिशन में क्या होता है कि फॉर एग्जांपल हमने क्या किया कि यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे जा करके मैंने chmod command को टाइप कर दिया और टाइप करने के बाद हमारे पास तीन टाइप्स के यूज़र है, ठीक है। एक को जो है यूज़र बोलते हैं, दूसरे को ग्रुप बोलते हैं और तीसरे को अदर बोलते हैं। तो यूज़र को अगर हमें कोई परमिशन देना है तो यू लिखेंगे, ग्रुप को कोई परमिशन देना है तो जी लिखेंगे और अदर्स को कोई परमिशन देना है तो ओ लिखेंगे। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, यू का मतलब यहाँ पर यूज़र है और यूज़र को मैं एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहता हूँ तो बीच में प्लस लगा करके एक्स लिखूंगा। तो यहाँ पर इसका मतलब हो गया कि यूज़र को मैंने ऐड कर दिया एक्स मतलब एग्जीक्यूट परमिशन। और यहाँ पर अगर x की जगह पे मैं r लिख दूंगा तो रीड परमिशन यूज़र को चला जाएगा, इसकी जगह पर w लिख दूंगा तो यूज़र को राइट परमिशन चला जाएगा और यहाँ पर ये मेरे फाइल का नाम है। तो मैंने क्या किया, chmod command के थ्रू यूज़र को एग्जीक्यूट परमिशन दिया है एम्प्लॉय के ऊपर, एम्प्लॉय फाइल के ऊपर। उसके बाद ये लिख करके सिंपली मैं एंटर प्रेस करूंगा, एंटर लिखना नहीं है, एंटर प्रेस करूंगा तो जो है ये एम्प्लॉय नाम के फाइल पे यूज़र को एग्जीक्यूट परमिशन अलॉट कर देगा, उसको दे देगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं। यू का मतलब आपका यूज़र है, एक्स का मतलब एग्जीक्यूट परमिशन है और एम्प्लॉय जो है वो आपका फाइल नेम है। अब जो है मैंने यूज़र को एग्जीक्यूट परमिशन दिया है फाइल के ऊपर, तो वो मुझे चेक करना है। तो चेक करने के लिए यूनिक्स के डॉलर प्रॉम्प्ट पे जा करके मैं एल एस कमांड को टाइप करूंगा और उसके बाद मैं हाइफन एल लिखूंगा और जिस फाइल के ऊपर मुझे परमिशन को चेक करना है उस फाइल का नाम दूंगा यहाँ पर और उसके बाद एंटर प्रेस करूंगा तो ये शो करेगा। तो एल एस कमांड यहाँ पे क्या करेगा, आपकी फाइल की लिस्टिंग करेगा, यानी कि होम डायरेक्टरी में जितनी भी फाइल्स है वो सारे फाइल्स को शो करेगा। और हाइफन एल क्या करेगा, यहाँ पे हाइफन एल ही बताएगा कि किस फाइल पे यूजर को कौन कौन सी परमिशन दी गई है। तो hyphen L this option shows the details of the file, file की डिटेल्स ये शो करता है कि उस फाइल के ऊपर read, write, execute, user, group और अदर को कौन कौन सी परमिशन दी गई है वो दिखाएगा। और एम्प्लॉय यहाँ पे फाइल नेम है। तो जब मैंने एल एस यूनिक्स के डॉलर प्रॉम्प्ट पे L S hyphen L command को रन किया और फाइल का नाम दिया एम्प्लॉय, तो इसने आउटपुट में मुझे ये शो किया है। तो इसका मतलब ये होता है, इसको बहुत ध्यान से समझने की ज़रूरत है। तो इसका मतलब ये होता है कि ये जो पहला होता है, पहला जो हाइफन है, इस पहले हाइफन का मतलब ये है कि ये जो फाइल है, एम्प्लॉय फाइल जो है वो एक टेक्स्ट फाइल है। अगर हाइफन होगा स्टार्टिंग में तो वो इंडिकेट करेगा कि फाइल कौन सी है आपकी। अगर टेक्स्ट फाइल होगी तो हाइफन शो करेगा, और अगर डायरेक्टरी फाइल होगी तो यहाँ पर डी लिखा हुआ आएगा, तो इसका मतलब कि ये फाइल डायरेक्टरी फाइल है। उसके बाद यहाँ से तीन कैरेक्टर को काउंट करेंगे, एक, दो और ये तीन। तीन कैरेक्टर जो है ये यूज़र को इंडिकेट करता है कि यूज़र को कौन कौन सी परमिशन है। ठीक है, आर, डब्ल्यू और एक्स ध्यान से समझने की चीज़ है ये, इसको ध्यान से समझिए कि हाइफन जो है वो इंडिकेट करता है कि आपकी कौन सी फाइल है, टेक्स्ट फाइल है या डायरेक्टरी फाइल है। अगर हाइफन है तो वो शो करता है टेक्स्ट फाइल, और अगर यहाँ पर डी है तो वो शो करता है डायरेक्टरी फाइल है ये आपकी। उसके बाद यहाँ से ये जो तीन कैरेक्टर है आर डब्ल्यू एक्स, ये यूज़र को इंडिकेट करता है। और उसके बाद यहाँ से जो ये तीन कैरेक्टर है आर डब्ल्यू और हाइफन, ये आपको ग्रुप को परमिशन इंडिकेट करता है। और उसके बाद ये लास्ट में जो तीन कैरेक्टर है आर डब आर हाइफन और हाइफन, ये आपका इंडिकेट करता है कि अदर को कौन सी परमिशन दी गई है। तो अब इसको एक बार और शुरू से समझते हैं कि इस हाइफन का मतलब है कि एम्प्लॉय नाम की जो फाइल है वो टेक्स्ट फाइल है, और यूज़र को जो है ये यहाँ पे तीन परमिशन है, रीड परमिशन, राइट परमिशन और ये एग्जीक्यूट परमिशन। ये एग्जीक्यूट परमिशन जो है यहाँ पर यूज़र को रीड परमिशन पहले से ही मिला हुआ है, राइट परमिशन पहले से ही मिला हुआ है, और ये एक्स जो है ये एक्स परमिशन हमने ऊपर दी है यूज़र को। यहाँ पे यूज़र को हमने एग्जीक्यूट परमिशन दी है, तो यहाँ पर ये एग्जीक्यूट परमिशन को दिखा रहा है। और रीड राइट परमिशन जो है ये पहले से दी हुई है, इसलिए ये आर डब्ल्यू को एक्स के साथ दिखा रहा है। अगर रीड और राइट परमिशन पहले से नहीं होती तो यहाँ पर दो हाइफन होते, और जिसका मतलब होता है कि ना उसको रीड परमिशन है ना उसको राइट परमिशन है, सिर्फ एग्जीक्यूट परमिशन है। उसके बाद यहाँ पर जो लास्ट, इसके बाद जो मिडल में तीन कैरेक्टर है आर, डब्ल्यू और हाइफन, इसका मतलब ये है कि दूसरे कैटेगरी का जो यूज़र है वो है ग्रुप। तो ग्रुप को यहाँ पर रीड परमिशन है, राइट परमिशन है और हाइफन का मतलब है कि ग्रुप को एग्जीक्यूट परमिशन नहीं है। अगर हमें ग्रुप को एग्जीक्यूट परमिशन देना है तो यू के जगह पर यहाँ पे जी लिख करके प्लस एक्स जो है टाइप करेंगे तो ग्रुप के पास एग्जीक्यूट परमिशन चला जाएगा। तो यहाँ ग्रुप के पास एग्जीक्यूट परमिशन नहीं है। हाइफन का मतलब एब्सेंस ऑफ एग्जीक्यूट परमिशन। उसके बाद थर्ड टाइप का जो यूज़र है वो है अदर यूज़र। तो अदर यूज़र के पास यहाँ पर रीड परमिशन है, उसको राइट परमिशन नहीं है, उसको एग्जीक्यूट परमिशन नहीं है। अगर हम चाहते हैं कि अदर को मैं राइट परमिशन दूं तो ऊपर जा कर के मुझे ओ लिख करके प्लस डब्लू लिखना है और एक्स भी लिख देंगे तो अदर को एग्जीक्यूट और राइट राइट और एग्जीक्यूट दोनों परमिशन चला जाएगा। तो इस तरीके से जो है chmod command को यूज करते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल को और समझते हैं। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल में मैंने क्या किया है कि chmod command को मैंने टाइप किया है और हमारे पास तीन यूजर है, यूजर, ग्रुप और अदर। यूनिक्स में बाय डिफॉल्ट तीन यूजर होते हैं, यूजर, ग्रुप और जो है अदर। तो अब मैं चाहता हूं कि यूजर, ग्रुप और अदर इन तीनों को एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहता हूं, तो यू जी ओ लिख करके प्लस एक्स को यहाँ पे लिख करके और उसके बाद किस फाइल पे ये परमिशन देना है मुझे उस फाइल का नाम लिख करके एंटर प्रेस करूँगा। तो इससे क्या होगा कि यूज़र, ग्रुप और अदर को एग्जीक्यूट परमिशन चला जाएगा। यहाँ पर मैं आर परमिशन भी दे सकता हूँ, यहाँ पर मैं डब्लू राइट परमिशन भी दे सकता हूँ, तो रीड परमिशन भी दे सकता हूँ, राइट परमिशन भी दे सकता हूँ और एग्जीक्यूट परमिशन तो दिया ही है यहाँ पे। तो इस तरीके से हम यूज़र, ग्रुप और अदर को एग्जीक्यूट परमिशन जो है यहाँ पे दिया है। अब इसको समझ लेते हैं और डिटेल में कि यू का मतलब यूज़र हो गया, जी का मतलब ग्रुप यूज़र हो गया और ओ का मतलब अदर यूज़र हो गया और एक्स का मतलब एग्जीक्यूट परमिशन मैंने यूज़र, ग्रुप और अदर को दिया है और एम्प्लॉय आपके फाइल का नाम है। अब मुझे चेक करना है कि यूज़र, ग्रुप और अदर को जो है एग्जीक्यूट परमिशन गया है या नहीं गया है। तो उसके लिए यूनिक्स के डॉलर प्रॉम्प्ट पे जाकर के एल एस कमांड को टाइप करूंगा और उसके बाद हाइफन एल टाइप करूंगा, फाइल का नाम दूंगा और उसके बाद एंटर प्रेस करूंगा तो ये शो करेगा। तो एल एस कमांड क्या करता है, लिस्टिंग ऑफ फाइल, फाइल की लिस्टिंग शो करेगा, एम्प्लॉय फाइल भी उसमें होगा, एम्प्लॉय फाइल भी उसमें होगी। और हाइफन एल कमांड क्या करता है, यही फाइल यही कमांड आपको बताता है कि उस फाइल के ऊपर कौन सी परमिशन है, और एम्प्लॉय आपका फाइल का नाम है। तो अब मैं आउटपुट में चेक करता हूं कि user U G O, user group और अदर को जो मैंने एग्जीक्यूट परमिशन दिया है वो परमिशन गया है या नहीं गया है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट कैरेक्टर होता है ये शो करता है कि एम्प्लॉय नाम की जो फाइल दी है वो कौन सी फाइल है, तो वो आपकी टेक्स्ट फाइल है, तो वो हाइफन का मतलब टेक्स्ट फाइल है और डायरेक्टरी फाइल होगी तो यहाँ पर डी लिखा हुआ आएगा। अब यहाँ से जो फर्स्ट तीन कैरेक्टर है वो यूजर को शो करता है, आर, डब्ल्यू और एक्स। और उसके बाद जो यहाँ पे तीन और कैरेक्टर है आर, हाइफन और एक्स, ये ग्रुप को इंडिकेट करता है। और उसके बाद लास्ट के जो ये तीन कैरेक्टर है रीड, हाइफन और एक्स, ये अदर यूजर को इंडिकेट करता है। तो अब जो है मैं चेक करता हूं कि सबको एग्जीक्यूट परमिशन गया है या नहीं गया है। तो यूजर में यूजर के पास क्या है, रीड परमिशन है, राइट परमिशन है और एग्जीक्यूट परमिशन भी है। एक्स का मतलब यूजर को एग्जीक्यूट परमिशन भी है। उसके बाद यूजर के यूजर के बाद फिर ग्रुप है, तो ग्रुप को रीड परमिशन है यहाँ पे। उसके बाद राइट परमिशन ग्रुप के पास नहीं है। उसके बाद ग्रुप के पास एग्जीक्यूट परमिशन भी है जो हमने दिया है। उसके बाद अदर अदर यूजर के पास कौन कौन से परमिशन है, तो अदर यूजर के पास रीड परमिशन है, उसके पास राइट परमिशन नहीं है, और एक्स उसके पास एग्जीक्यूट परमिशन है जो हमने ऊपर chmod command में U G O के साथ एग्जीक्यूट परमिशन फाइल के ऊपर दी है। तो जो है इस तरीके से हम chmod command में हम यूजर ग्रुप अदर को एग्जीक्यूट रीड राइट जैसे परमिशन उसको दे करके L S hyphen L command को यूज करके हम परमिशन को चेक कर सकते हैं। अब मैं चाहता हूं कि एक यूज़र को मैं एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहता हूं, एक नहीं दो नहीं तीन फाइल्स के ऊपर। तो उसके लिए मैं यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे क्या करूंगा, जा करके chmod command को टाइप करूंगा। उसके बाद जिसे एग्जीक्यूट परमिशन देना है उसका नाम लिखूंगा, तो यू को देना है, यूज़र को देना है, तो यू और प्लस एक्स लिख करके जितने फाइल्स के ऊपर उसे परमिशन देना है उतने फाइल्स का मैं नाम दूंगा। तो नोट मेरा फाइल नंबर वन है, नोट वन ये फाइल दूसरा है और नोट टू ये फाइल तीसरा है। उसके बाद एंटर प्रेस करूंगा तो यूज़र के पास एग्जीक्यूट परमिशन चला गया है तीन फाइल्स के ऊपर, नोट, नोट वन और नोट टू के ऊपर।
उसके बाद अब मैं चाहता हूं कि किसी यूज़र से रीड, एग्जीक्यूट या राइट कोई भी एक परमिशन मैं उससे छीनना चाहता हूं, कोई एक परमिशन मैं उसको नहीं देना चाहता हूं। तो उसके लिए मैं क्या करूंगा, यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे जा करके chmod को टाइप करके उसके बाद जिस यूज़र को मुझे रीड परमिशन नहीं देना है उस यूज़र का नाम लिखूंगा। तो let suppose group और यूज़र, इन दोनों को मुझे रीड परमिशन नहीं देना है, तो जी मतलब ग्रुप, you का मतलब यूज़र, ये लिख करके और उसके बाद जब हम जब जब हम किसी परमिशन को नहीं देते तो वहाँ पर माइनस लिखते हैं और अगर परमिशन देना है तो वहाँ पर प्लस लिखते हैं। तो यहाँ पर रीड परमिशन मुझे ग्रुप और यूज़र को नहीं देना है, इसलिए मैंने हाइफन are लिखा है और उसके बाद जिस फाइल के ऊपर ग्रुप और यूज़र को मुझे रीड परमिशन नहीं देनी है उस फाइल का नाम लिखना है और एंटर प्रेस करनी है। तो ये ग्रुप और यूज़र को अब एक्स स्टार्ट नाम के फाइल पे रीड परमिशन उसके पास नहीं है। तो यहाँ पर जी का मतलब ग्रुप, you का मतलब यूज़र और हाइफन are का मतलब रिमूव रीड परमिशन की आपने ग्रुप और यूज़र को ग्रुप और यूज़र से रीड परमिशन को रिमूव कर दिया है। अब चेक करना है तो यूनिक्स के कमांड प्रॉम्प्ट पे जा कर के आपको टाइप करना है एल एस हाइफन एल और उस फाइल का नाम चेक करना है जिस पे मैंने रीड परमिशन को रिड्यूस किया, हटा दिया है, और एंटर प्रेस करनी है। तो ये दिखाएगा कि रीड परमिशन आपने जो है एक्स स्टार्ट नाम के फाइल पे ग्रुप और यूज़र से छीन लिया है, रीड परमिशन को रिमूव कर दिया है। अब और थोड़ा सा इसको डिटेल में समझते हैं कि अब मैं अदर को राइट और एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहता हूं एक्स स्टार्ट नाम के फाइल पे। तो मैं क्या करूंगा, यूनिक्स के डॉलर प्रॉम्प्ट पे जा करके chmod command को टाइप करूंगा और उसके बाद ओ लिखूंगा, क्योंकि मुझे सिर्फ अदर को कुछ परमिशन देना है, यूजर और ग्रुप को नहीं देना है, सिर्फ अदर को कुछ परमिशन देना है। तो ओ लिखूंगा और परमिशन देने के केस में प्लस होता है, परमिशन छीनने के केस में माइनस होता है। तो प्लस डब्ल्यू का मतलब राइट परमिशन मैं अदर को दे रहा हूँ और एक्स का मतलब एग्जीक्यूट परमिशन मैं अदर को दे रहा हूँ, और किस फाइल पे, एक्स स्टार्ट नाम के फाइल पे। और उसके बाद मैं एंटर प्रेस करूँगा और एंटर प्रेस करने के बाद फिर जो है ओ का मतलब अदर, डब्ल्यू का मतलब राइट, एक्स एक्स का मतलब execute permission is given to file X start. और इसको चेक करना है तो यूनिक्स के डॉलर प्रॉम्प्ट पे जा करके एल एस हाइफन एल और उस फाइल का नाम लिख करके एंटर करेंगे तो ये क्या शो करेगा कि आपने अदर को राइट एग्जीक्यूट परमिशन दिया है एक्स स्टार्ट नाम के फाइल पे।
या फिर कोई नोट नाम की कोई फाइल है तो उस फाइल पे, तो एक्स स्टार्ट की जगह पे आपको वो फाइल का नाम देना पड़ेगा। जैसे N O T E note नाम के फाइल पे मैं राइट और एग्जीक्यूट परमिशन देना चाहता हूँ, तो एक्स स्टार्ट की जगह पे मैं एन ओ टी या कोई भी फाइल का नाम ले सकता हूँ। एब्सोल्यूट परमिशन, तो अब देखते हैं कि यूनिक्स में एब्सोल्यूट परमिशन क्या है। तो एब्सोल्यूट परमिशन का मतलब है कि रीड, राइट और एग्जीक्यूट कुछ परमिशंस है, उसका जो है न्यूमेरिक फॉर्म में यूनिक्स में परमिशन दिए गए हैं। तो उस न्यूमेरिक्स को आप जो है chmod command के साथ यूज़ करेंगे तो वो शो करेगा कि यूज़र, ग्रुप और अदर में से किसको कौन सा परमिशन गया है। तो जो भी परमिशन है वो परमिशन न्यूमेरिक फॉर्म में ऑलरेडी यूनिक्स में दिए हुए हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने क्या किया, यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे जा करके chmod command के साथ मैंने ट्रिपल सिक्स लिखा है और उसके बाद एक फाइल का नाम दिया है और एंटर प्रेस की है। तो इसका मतलब ये है कि ट्रिपल सिक्स का मतलब ये है कि ऑल यूज़र को अगर रीड और राइट परमिशन देना है, ऑल यूज़र को रीड और राइट परमिशन देना है, एग्जीक्यूट परमिशन नहीं देना है किसी भी फाइल के ऊपर, तो हम chmod command के साथ ट्रिपल सिक्स लिख देंगे तो उस फाइल पे ऑल यूज़र्स को, यूज़र, ग्रुप और अदर को केवल दो परमिशन चला जाएगा, रीड और राइट परमिशन, एग्जीक्यूट परमिशन नहीं जाएगा। तो ट्रिपल सिक्स का मतलब ऑलरेडी डिफाइंड है कि ऑल यूज़र्स को जो है रीड और राइट परमिशन चला जाएगा। तो यहाँ पर ट्रिपल सिक्स का मतलब read plus write permission all users को आ, दी गई है। उसके बाद इसको अगर हमें चेक करना है तो वही L S hyphen L file का नाम, एंटर प्रेस करेंगे तो ये नीचे आर डब्ल्यू एक्स के फॉर्म में हाइफन आर डब्ल्यू एक्स इस तरीके से ये शो करेगा कि यूज़र के पास रीड परमिशन है, राइट परमिशन है, बट एग्जीक्यूट परमिशन नहीं है। अगर पहले से है तो कोई बात नहीं और नहीं है तो फिर नहीं है। उसके बाद ग्रुप के पास भी रीड और राइट परमिशन को दिखाएगा और जो है अदर के पास भी रीड और राइट परमिशन को दिखाएगा। उसके बाद हमारे पास एक और परमिशन जो है वो न्यूमेरिक फॉर्म में है, वो है सिक्स डबल फोर। तो सिक्स डबल फोर में क्या होता है, पहले इसको कमांड प्रॉम्प्ट में इसको टाइप करके देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे chmod type करके सिक्स डबल फोर टाइप किया है, उसके बाद एक फाइल का नाम दिया है और उसके बाद मैंने एंटर प्रेस की है। तो इसमें क्या होगा कि सिक्स डबल फोर क्या करेगा, all permission to the owner, जो यूज़र है, जो ऑनर है, जो सुपर यूज़र है, उसको सारे परमिशन दे देगा, रीड भी, राइट भी और एग्जीक्यूट परमिशन भी। और रीड प्लस राइट परमिशन देगा वो ग्रुप को, और एग्जीक्यूट परमिशन ग्रुप को नहीं मिलेगा, और एग्जीक्यूट परमिशन देगा केवल अदर्स को। तो chmod command के साथ सिंपली हम सिक्स डबल फोर को टाइप करके एक फाइल का नाम दे देंगे तो ऑटोमेटिकली ऑनर के पास सारे परमिशन चले जाएंगे, ग्रुप के पास केवल रीड और राइट परमिशन आएगा और अदर्स के पास केवल एग्जीक्यूट परमिशन आएगा। इसको चेक करने के लिए सिंपली यूनिक्स कमांड प्रॉम्प्ट पे आपको L S hyphen L file का नाम दे करके एंटर प्रेस करनी है, तो ये सब कुछ बता देगा कि ऑनर के पास सारे परमिशन गए हैं या नहीं। उसके बाद ग्रुप के पास रीड और राइट परमिशन है और अदर के पास एग्जीक्यूट परमिशन है। तो बिल्कुल इसी तरीके से यूनिक्स में हमारे पास एक न्यूमेरिक है ट्रिपल सेवन। तो ट्रिपल सेवन में क्या होता है, all permission for all categories, user, group और अदर, इन तीनों को रीड राइट एग्जीक्यूट परमिशन चला जाएगा। मतलब सारे कैटेगरीज को, यूजर, ग्रुप और अदर को सारा परमिशन मिल जाएगा अगर chmod command के साथ मैंने ट्रिपल सेवन को यूज़ किया तो। अगर मैंने ट्रिपल जीरो को यूज़ किया तो ये इंडिकेट करता है कि सारे यूज़र के पास सारे परमिशन एब्सेंस हो जाएंगे, रीड राइट एग्जीक्यूट परमिशन ना तो यूज़र के पास होगा, ना ग्रुप के पास होगा, ना अदर के पास होगा। तो ये था chmod command के बारे में कंप्लीट डिटेल्स। तो I hope कि आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो जो है बाकी के कमांड्स को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में देखेंगे। तो thank you, thank you for watching this video.